Hi everyone, welcome back to shaliniclasses. First of all good evening to everyone. कैसे हैं दोस्तों? होपफुली आप अच्छे हैं, बहुत बढ़िया हैं। आप सभी से एक बात कहनी थी, वो ये है कि आप लोग अब थोड़ा सा पढ़ लीजिए। ये है कि थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन मिली, काफ़ी बड़े लोग जो भी हैं जो कांटेक्ट में रहते हैं उनसे जानकारी ये मिल पाई है कि उम्मीद है कि गवर्नमेंट सडनली करेगी, ठीक है। क्योंकि आपको मालूम है कि जब लोग ज़्यादा होते हैं तो या तो पेपर टफ किया जाता है या तो आपका लेवल बढ़ाया जाता है एग्ज़ाम का। तो एग्ज़ाम के लेवल को सडनली बढ़ा के सडनली नहीं कर सकते हैं, जैसे इंटरव्यू ला देंगे, ऐसा अभी तुरंत नहीं करेंगे, क्योंकि उसके लिए हर चीज़ लागू होने के एक साल दो साल बाद होती है, बताई जाती। अभी सिर्फ ये इतना कर सकते हैं, एग्ज़ाम सडनली ले सकते हैं। तो आप सेकेंड सेमेस्टर के जितने भी स्टूडेंट हैं, आप लोग को एक बात बहुत अच्छे से मालूम है कि पहले आप यूपी टेट देंगे, उसके बाद आपके सेमेस्टर्स कंप्लीट होंगे, तब आप सुपर टेट में जाएंगे। अभी तो आप सुपर टेट का पेपर बिल्कुल नहीं दे सकते, ये रियलिटी। आपके रिजल्ट आ जाएंगे और रिजल्ट आने के बाद आपका सारा पेपर वैलिड होगा और आप ये रिजल्ट पेपर सब कुछ दे पाएंगे। तो आप लोग भी क्योंकि जानते हैं कि पेपर जो है वो 2022 में यूपी टेट का हुआ था जनवरी के मंथ में, उसके बाद से साल भर बीत गया, एक भी दिन नहीं हुआ और कुछ भी किए। सीटेट का हर साल दो बार होता है वैकेंसी जो है, लेकिन इस तरीके से केंद्रीय कम निकलती है, वो दिल्ली वाली निकलती है और भी कहीं कहीं निकली निकली, नहीं तो हर जगह सबका नहीं होता है। तो सीटेट जो देते हैं पास कर लीजिए, क्राइटेरिया है ठीक है, लेकिन ये है कि यूपी टेट का जो पेपर है वो अब होने के बाद अब किस चुनाव में होगा इसका कोई पता नहीं रहेगा। हो सकता है कि ये लोकसभा का चुनाव हो जाने के बाद योगी का जो दोबारा वाला चुनाव आएगा तब आएगा। तो देखिए ये गेम है, ये गवर्नमेंट है, ये पॉलिटिक्स है, बहुत कुछ होता है जिससे हम लोग बहुत अनभिज्ञ दूर हैं, हमें उनमें नहीं पढ़ना, उनका पचड़ा जो भी हो वो जाने। आपको बस एक चीज़ ध्यान रखनी है, वो ये ध्यान रखनी है कि अगर इसी आपके ये तीन से चार मंथ आचार संहिता लागू होने के पहले अगर प्रस्ताव पारित हो गया कि हाँ फला तारीख को एग्ज़ाम होगा तो एग्ज़ाम होगा, अगर नहीं लागू हुआ तब तो नहीं होगा। तो अभी ये अक्टूबर का महीना जाएगा, नवंबर का जाएगा, दिसंबर का जाएगा, जनवरी में जहाँ तक है आचार संहिता लागू होगी या मार्च अप्रैल में चुनाव होगा, जो भी सीन रहेगा पता चलेगा। अगर इस तीन महीने में आपका ये यूपी टेट का नोटिफिकेशन जारी हो गया तो यूपी टेट आपका हंड्रेड परसेंट होगा और super TET DElEd fourth semester वालों का होगा, बहुत सारे बच्चों का होगा, बहुत कुछ मेहनत करनी होगी और बहुत सारा पढ़ना होगा, ठीक है। तो इस बात को बहुत अच्छे से ध्यान रखिए कि यूपी टेट अगर होता है तो इतनी क्षमता आप में हो चुकी है, पेपर आप देख के आइडिया ले चुके हो कि ये डीएलएड के पेपर को कैसे देना है, क्या करना है। यूपी टेट हाथ से मत जाने देना, इतना ध्यान में रख लो, क्योंकि दोबारा जल्दी होता नहीं है और ये पूरी खिचड़ी जो बनाई जाती है बहुत सोच समझ के बनाई जाती है। तो अगर आप चाहते हो कि स्वाद चख लो उसका ना, तो जुट जाओ। पहले सबसे पहला काम क्या करोगे, डीएलएड के सेकंड सेमेस्टर का कोर्स जितना है उसको पंद्रह से बीस दिन या तो इसी अक्टूबर में उसको ख़त्म करो, पूरा फिट एंड फाइनल करो। सिर्फ एग्जाम के टाइम पर आपको ये ध्यान रखना है कि एक हफ्ते खूब पढ़ना है, बाकी आपको एक एक घंटे थोड़ा थोड़ा पढ़ के रोज़ दो घंटे का टाइम स्लॉट करो कि दो से तीन घंटे पढ़ना है, फिर यूपी टेट में लग जाओ। वरना जितना अभी आपको नॉलेज है और जितना आपने पढ़ा है इसके बेस से यूपी टेट नहीं निकलेगा।
इतना जान लीजिएगा, इतना भी इजी नहीं है जितना हम यहाँ पर डीलेड हो, क्योंकि हम कॉपी में जाते हैं कुछ भी लिख के चले आते हैं। ऐसा होता है कि थ्योरी वाले में कुछ भी लिख दिया काम बन गया, लेकिन पेपर में हाँ तो हाँ, नहीं तो नहीं, वहाँ पर कोई हमारे बाबूजी नहीं बैठे, नंबर नहीं मिलेगा, करके देख लेना। इसीलिए अब जुट जाइए, एकदम सीधी बात बोलती हूँ, क्योंकि पैसा लगाए हो, काम किए हो तो उसको यूटिलाइज़ करो, ठीक है। बारह सौ का फॉर्म भरोगे, छः सौ वाला हम लोग दोनों भर सकते हैं, तो दोनों पेपर आप भरोगे, वैसे एक ही भरना, अभी मत भरना, जब भी आएगा जो भी सीन होगा, एक उम्मीद है कि हाँ होगा, ठीक है, तो उस उम्मीद के लिए थोड़ा सा प्रयास करिए, वरना सडनली जब आप फॉर्म भर के करेंगे तो वो काम नहीं करेगा, ठीक है। इतनी सिंपल सी बात जो मैंने बताई है, ध्यान रखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास की। यहाँ पर हम करने वाले हैं हिंदी। हिंदी में आपको पढ़ा रही थी, जहाँ पर आपको शब्द और जो भी वाक्य वगैरह है उनके बारे में पूरा टॉपिक पूरा कवर करूँगी, तब कोई सब्जेक्ट और स्विच करूँगी ताकि ये पूरा पूरा कंप्लीट हो जाए। आप जुड़े हो मेरे साथ, मैं हूँ शालिनी, सभी का स्वागत करती हूँ। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर कर, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। जितना हो सके उतना कम समय में ज़्यादा पढ़िए। दस मिनट की क्लास है, बीस मिनट की वैल्यूएबल चीज़ मिल रही है, that is fit and enough to learn, इतना ध्यान रखिएगा। आज की जो क्लास होने वाली है, यहाँ पर हम तत्व तद्भव तत्सम बहुत आता है, इनको पहचानने के बारे में सीखेंगे, कैसे नियम है, क्या पहचानेंगे, इनकी हम प्रैक्टिस करते हैं। एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, कुछ कुछ नियम होते हैं, जैसे ये है तो आपको तद्भव तत्सम, जब मैं भी टेंथ में थी मुझे प्रॉब्लम, अब लेकिन मैंने पढ़ाई के दौरान सीखा कि ये चीज़ें होती कैसे हैं। अब उसके बाद ये हज़ारों हैं, लाखों हैं, याद कर पाएंगे? करोड़ों होंगे, नहीं कर सकते हैं। It can't be possible to learn आपको इतना ज़्यादा, चाहे वो पर्यायवाची हो, चाहे वो विलोम हो, चाहे वाक्यांश के शब्द, चाहे कुछ भी हो, नहीं होगा, कभी नहीं होगा। सिर्फ एक चीज़ हो सकती, एक बुक सामने रख लो, उसमें से ये ध्यान रखो, दो मिनट निकालो, पाँच मिनट निकालो, और पाँच मिनट सरसरी निगाह से देखते चलो, और पाँच मिनट वो रोज़ दे दो उसको, ये आपको हमेशा याद हो जाएगा, आप कभी कंफ्यूज नहीं होगे। और आप सोचोगे कि मैं एक दिन बैठ के पाँच हज़ार याद कर लूँ तो पाँच मिनट बाद पाँच हज़ार स्वाहा हो जाएगा। एक बात सीधी बात, टिकाऊ बात। तो यहाँ पर तद्भव तत्सम के नियम मैं बताना चाहूँगी कि कैसे थोड़ा पहचानोगे और बार बार मल्टीपल टाइम इसको देख लोगे, डेली का डेली देख लोगे, तो हमेशा के लिए हमेशा चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ये सच है, फैक्ट है, ठीक है। चलिए आइए जानते हैं सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर ध्यान से। तत्सम शब्द के पीछे छा लगा होता है, ये छा छतरी वाला छा है। तत्सम शब्द के पीछे संभवतः हमेशा मेनली अपवाद होगा, एक दो तो छोड़ के, हमेशा छा वर्ण का प्रयोग होता है, हमेशा हमेशा छा वर्ण का प्रयोग होता है। और तद्भव शब्द के पीछे खा या छतरी वाला, जो ये छतरी वो ठाकुरों वाला, क्षेत्र वाला, और ये छतरी छाता वाला है, तो छतरी और छा दोनों में फ़र्क है। जब तत्सम शब्द है, आपको शब्द दिया है, पाँच छः शब्द दिए, उसमें बोल रहा है कि तत्सम तद्भव को छांटो, तो तत्सम तद्भव को छांटने के लिए ये ध्यान रखना है कि तत्सम शब्द के पीछे अक्सर जिस शब्द के पीछे छतरी वाला छा लगा रहेगा तो वो तत्सम में काउंट होगा, जिनमें खा या छाता वाला छा लगा रहेगा वो तद्भव में आएगा। जैसे कि आपको बता दूं तो अक्षर, अक्षर आप यहाँ पर देख रहे हो तो ये जो अक्षर है ये आपका तत्सम है, यही अक्षर लिखा है और आखर लिखा है तो ये आपका तद्भव है।
ये पक्षी लिखा है, पक्षी, पंछी, पक्षी, तो ये पंछी है, तो पंछी जो है वो आपका तद्भव है, लेकिन पक्षी जो है वो आपका तत्सम है। बहुत ही यूनिक चीज़, ध्यान है तो समझ के याद रखेंगे और वो लास्ट टाइम तक याद रखना है। दूसरा एग्जाम्पल, तत्सम शब्द में रा की मात्रा का प्रयोग होता है। तत्सम शब्द जितने भी होते हैं उनमें रा की मात्रा का प्रयोग होता है, चाहे वो इस तरह की रा का मात्रा लगाए या हलंत वाला। तो अमृत जो है वो इस तरीके से है तो वो तत्सम है, अमीर लिखा है तो वो यहाँ पे तद्भव है। आम्र मतलब होता है, ये आम्र संस्कृत में भी काउंट किया जाता है, इसीलिए कहा जाता है कि तत्सम के जो शब्द होते हैं वो त-, तत्सम के जो शब्द होते हैं वो हमें संस्कृत भाषा से ही आए हैं और संस्कृत में ही ले लिए गए ऐसे। लेकिन तद्भव शब्द जो होते हैं संस्कृत भाषा से उनका रूप चेंज होकर तद्भव में बदल जाता है, हिंदी में आ जाते हैं। तो आम्र लिखा है तो हम जब संस्कृत में आम्र लिखते हैं तो कुछ इसी तरीके से लिखते हैं, लेकिन आम लिखते हैं तो इस तरीके से। तो आम जो है वो तद्भव है, लेकिन आम्र लिखा है तो वो तत्सम है। यहाँ तक दो बात बताई, क्लियर हुई। आगे बढ़िए। आज क्लास में आप सभी के मुझे कमेंट चाहिए, जिन्होंने लाइक नहीं किया लाइक करिए। मैं यूटिलाइज कर रही हूँ वक्त को आपके लिए, तो आपको करो यार, कुछ करो, दम है तो करो, ठीक है, पैसा किए हो तो करो, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मेरे द्वारा जो भी चीज़ें क्लासेस करेगा पंद्रह बच्चे भी ढंग से अच्छे से अच्छा रिजल्ट ले आते हैं, निकालते हैं, करते हैं, तो वो शायद मेरे लिए बहुत अच्छा होगा। और जितनी सीधी बात है उतनी बता रही हूँ, बहुत उलझोगे तो परेशान में आ जाओगे। नेक्स्ट देखो तीसरा, तत्सम शब्द में री की मात्रा का प्रयोग होता है। हम हमेशा तद्भव पहचानने में गलती नहीं करते हैं, गलती हमेशा हमको तत्सम पहचानने में होती है। तो जो शब्द को आपको दिखे जिसमें री की मात्रा, री से ऋषि होता है, ये री की मात्रा का प्रयोग आपको दिखता है तो वो हमेशा तत्सम होता है, तद ध्यान रखना। कभी-कभी कुछ अपवाद निकल जाते हैं, जैसे लिंग में पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में अपवाद होते हैं, वैसे कुछ-कुछ अपवाद हर जगह होते हैं, क्योंकि हर चीज़ परफेक्ट नहीं होती। No one single in the world has to be perfect. तो ये ध्यान रखना कि वृक्ष है, मृग है, अमृत है, ये सारे के सारे क्या हैं, ये तत्सम शब्द की कैटेगरी में आते हैं। आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए, तत्सम शब्द में श्रा का प्रयोग होता है, तद्भव शब्द में सा का। तत्सम शब्द में ये श्रा श्री वाला है, श्रीमती वाला, श्री वाला, तो ये श्रा जो है आपका हमेशा तत्सम शब्द में प्रयोग होता है, और ये सरोता वाला जो सा होता है ये हमेशा हमको तद्भव में प्रयोग होता है। जैसे धन श्रेष्ठी, तो ये आपका जो तत्सम है, और धना सेठती आपका जो है वो तद्भव है। आई बात समझ में यहाँ तक आ गई होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ देखते हैं, फुल ऑफ एनर्जी के साथ क्लास लीजिए, पढ़िए, एंजॉय करिए, मज़ा आ जाएगा। पांचवा पॉइंट है, तत्सम शब्द में वा का प्रयोग होता है, तद्भव शब्द में बा का प्रयोग होता है। जैसे वन, तो वन एक तत्सम शब्द है, वन लिखा, बन लिखा है तो वो एक तद्भव शब्द है। तो वो शब्द जिसमें लास्ट में वा आपको दिख रहा है वो तत्सम में आएगा, और जिसमें बा दिख रहा है वो आपको तद्भव में आएगा। इसी के साथ नेक्स्ट देखिए, छठा पॉइंट है, तत्सम शब्द में ये जो षटकोण वाला सा होता है वो प्रयोग होता है। तत्सम शब्द में षटकोण वाले सा का प्रयोग होता है। जैसे कृषक लिखा है तो कृषक जो है संस्कृत भाषा में लिखा हुआ कृषक, जिसको किसान कहते हैं, तो किसान एक तद्भव है, कृषक जो है वो तत्सम है। नेक्स्ट सातवां पॉइंट, तत्सम शब्द में सीटी वाले सा का प्रयोग होता है, तद्भव शब्द में सरौते वाले सा का प्रयोग होता है। जी हाँ, दीप क्या है, दीप सलाका और दिया सलाई। दीप सलाका जो है वो एक तत्सम शब्द है और दिया सलाई जो है वो एक तद्भव शब्द है। तो ये आपको मैंने सात नियम बताए, सात रूल बताए जिसको आप ध्यान में रख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको बड़ा आ से लेकर शुरू होने वाले तत्सम और तद्भव शब्द है उनकी एक सूची है जो यहाँ पर हम देखेंगे, रिवीजन करेंगे। लेकिन इससे पहले क्लास को लाइक करिए फटाफट, जिन्होंने क्लास को लाइक नहीं किया, ताकि प्रॉब्लम्स ना हो। आज हमारा सैटरडे है और यहाँ पर हम क्लासेस कर रहे हैं। मैं ब्रेक बिल्कुल भी नहीं ले रही हूँ, मैं तीस के तीसों दिन आपको क्लास देती हूँ, तो लाइक भी बनता है, कमेंट भी बनता है और शेयर भी बनता है, ठीक है। चलें आगे, आप चलिए आ जाइए। बड़ा आ से शुरू होने वाले तत्सम तद्भव शब्द की एक लिस्ट है जो मैं आपको दिखाने वाली हूँ। आम्र है, आम्र, आम तत्सम है, आम तद्भव है। आश्चर्य, सीटी वाला सा यूज हुआ है। अचरज तद्भव है। अच्छी, छतरी वाला छा यूज हुआ है। और खा, आँख, तद्भव, गलत नहीं होगा, बताया है तो नहीं होगा। अमूल्य, ठीक है, अमोल, अमूल्य। अच्छा एक बात और, आप ये सोचो कि जैसे ये अमूल वाला करो तो मैं कहोगे मैम इसमें तो कोई नियम नहीं है, तो मेरे डियर हर में नियम नहीं होते, हमें सारे हमें इजी इजी समझ में आते हैं। हम पढ़ते हैं जब, जैसे घर लिखा है, गृह लिखा है, तो गृह में भले वो रा की मात्रा वाला मैंने बता दिया, लेकिन गृह प्रोनाउंस जब होता है तो पता चलता है ना कि यार पुराना वाला है और संस्कृत लग रहा है, घर नया लग रहा है, तो इस तरीके से तो सब में नहीं है, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। जो मेन फंसता है, जिसमें हम ज़्यादा फंसते हैं वो बता दिया। नेक्स्ट है अग्नि। अग्नि एक संस्कृत है, आग जो है वो तद्भव शब्द है। उसके बाद अंधकार, ये हमारा तत्सम शब्द है, अंधेरा हमारा तद्भव शब्द है। अगम में हमारा तत्सम शब्द है, अगम हमारा जो है तद्भव शब्द है। अकस्मात हमारा तत्सम शब्द है, अचानक हमारा तद्भव शब्द है। आलस्य हमारा जो है तत्सम शब्द है, आलस हमारा आलस्य, लास्ट में या है, ये तत्सम है और आलस सिर्फ लिखा है तो वो तद्भव है। आगे बढ़िए। अच्छा देखो अश्रु, ये आंसू है, जो आंसू हमारा तद्भव है, अश्रु हमारा तत्सम शब्द है। ये अश्रु बहुत आता है, ये कई बार आया हुआ है। अक्षर हमारा जो है तत्सम है और अक्षर हमारा जो है वो तद्भव है। नेक्स्ट देखिए अंगरखा, अंगरखा हमारा तत्सम है, अंगरक्षक हमारा जो है तद्भव है। आश्रय हमारा जो है तत्सम है, आसरा हमारा तत्सम तद्भव है। आशीष हमारा तत्सम है और आशीष हमारा तद्भव है। आसीत हमारा तत्सम है और अस्सी हमारा जो है क्या कहते हैं तद्भव है। ओष्ठ हमारा तत्सम है, ओठ हमारा तद्भव है। अमृत तत्सम है, अमी जो है तद्भव है। अंध तत्सम है, अंधा तद्भव है।
अर्ध तत्सम है, आधा तद्भव है, रा लगा हुआ नीचे भी ऊपर भी। अन्न तत्सम है, अनाज तद्भव है। अच्छावाट जो है, अच्छवाट तत्सम है और अखाड़ा जो है तद्भव है। छा का प्रयोग हुआ आप देख सकते हो, वा का भी है, छा का भी है। और इसमें देखो अखाड़ा में खा का प्रयोग हुआ है। आशा में सा का प्रयोग हुआ है, ये तत्सम है, आस जो है तद्भव है। अछोट में छा यूज हुआ है, ये तत्सम है और अखरोट जो है यहाँ पर तद्भव है, खा का प्रयोग हुआ है। अट्टलिका का यहाँ पर जो है तत्सम है, अटारी का मतलब तद्भव है। अष्टदशा में ये सरौता वाला सा है, यहाँ पे अठारह है। फिर अग्नि अगणित जो है वो हमारा तत्सम है और अनगणित हमारा तद्भव है। उसके बाद अध देखो, अध में रा लगा हुआ है तो ये हमारा तत्सम है, ये हमारा आज जो है तद्भव है। अमलिका जो है वो हमारा तत्सम है, इमली जो है हमारा तद्भव है। अमावस्या हमारा तत्सम है जिसमें वाह का प्रयोग हुआ है और यहाँ पे आप देख रहे हो अमावस जो है वो हमारा, हम लोग कहते हैं, बहुत लोग अमावस्या कहते हैं, बहुत लोग अमावस कहते हैं। और जो गांव के, गांव साइड के बड़े पूरा पुराने ज़माने के लोग अक्सर देखो तत्सम वाला ही ज़्यादा प्रयोग करते हैं। अर्पण है, रा लगा हुआ है, अर्पण है, यहाँ पे आपको ध्यान रखना तद्भव तत्सम। अन्यत जो है तत्सम है, अनत जो है तद्भव है। अनार्य जो है तत्सम है, अनाड़ी जो है वो तद्भव है। अज्ञान जो है तत्सम है, अजान जो है वो तद्भव है। आदित्यवार जो है तो आपका तत्सम है और इतवार आपका तद्भव है। आम्रचूर्ण आपका तत्सम है, अमचूर आपका तद्भव है। आप इस तरीके से चाहो तो ये लिख लो, ठीक है। पीडीएफ मैं इसका टेलीग्राम पर ज़रूर दे दूँगी और आपके पास बुक है तो उसको रखिए और पाँच मिनट देखिए, सिर्फ पाँच मिनट, सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट अगर आप देख दे रहे हैं, या दस मिनट में आप तीन मिनट वाक्यांश के लिए एक शब्द को दे रहे हैं, तीन मिनट पर्यायवाची को दे रहे हैं, तीन मिनट आप इसको दे रहे हैं, आप हर एक एग्जाम में जो भी चीज़ें आती वो आप कर लेंगे आराम से, होता है इसमें गलती नहीं करेंगे और नंबर भी हम आई हुई चीज़ में गंवा देते हैं अपना। आगे बढ़िए, अब छोटी बड़ी से शुरू होने वाले जो शब्द हैं उनको भी देखते हैं। तो ईछू, ईछू यहाँ पर देखिए आपका तत्सम है, ईख हमारा जो है वो तद्भव है। ईर्षा हमारा तत्सम है, ईर्षा हमारा तद्भव है। इस्तिका हमारा तत्सम है और ईंट हमारा जो है वो तद्भव है। आगे बढ़िए, छोटा ऊ बड़ा ऊ से शुरू होने वाले, तो उल्लूक लिखा हुआ है तो तत्सम है, उल्लू उल्लू लिखा हुआ है तद्भव है। उच्च लिखा हुआ है तत्सम है, ऊंचा लिखा हुआ है तद्भव है। उज्ज्वल है तो तत्सम है, उज्जल है तो उजला है तो तद्भव है। उष्ट्र है तो तत्सम है, ऊँट है तो तद्भव है। उत्साह है तो तत्सम है, उछाह है तो तद्भव है। उपा है, उपालंब है तो तत्सम है और उलाहना है तो तद्भव है। ऊर्ध्वर्तन है तो तत्सम है, उबटन है तो तद्भव है। उल्लूख उल्लूखल जो है तत्सम है, ओखली जो है वो तद्भव है। उपयुक्त जो है तत्सम है, उपरोक्त जो है तद्भव है। तो इस तरीके से ध्यान रखिएगा। आगे बढ़िए, ए और ए का, ए का दशा है तो तत्सम है, ग्यारह है तो तद्भव है। इला है तो तत्सम है, इलायची है तो तद्भव है। एकत्र है तो तत्सम है, इकट्ठा है तो तद्भव है। आगे बढ़िए, का और खा से कुपूत है, कुपुत्र है तो तत्सम है, कुपुत कुपूत है तो तद्भव है।
कर्म है तो तत्सम है, काम है तो तद्भव है, काक है तो तत्सम है और कौवा है तो तद्भव है, कपोत है तो तत्सम है, कबूतर है तो तद्भव है, कदली है तो तत्सम है, केला है तो तद्भव है, कपाट है तो तत्सम है, किवाड़ है तो तद्भव है, कीट है तो तत्सम है, कीड़ा जो है तद्भव है, कूप तत्सम है, कुआं तद्भव है, कोकिल तत्सम है, कोयला तद्भव, कोयल तद्भव है। उसके बाद कर्ण तत्सम है तो कान तद्भव है, कृष्ण कृषक कृषक तद्भव है तो किसान तद्भव है, कृषक जो है तत्सम है, कुंभकार जो है तत्सम है, कुम्हार तद्भव है, कटु जो है तत्सम है, कड़ कड़वा जो है तद्भव है, कुची जो है तत्सम है, कोख जो है तद्भव है, कलेश जो है तत्सम है, कलेश जो है तद्भव है, काष्ठ जो है तत्सम है, काठ जो है का तद्भव है, कृष्ण जो है तत्सम है, कृष्ण भगवान जी तत्सम है, <laughs> किशन जो है वो हमारे तद्भव है, कुष्ठ जो है वो तत्सम है, कोढ़ जो है वो तद्भव है, कृतगृह जो है वो तत्सम है, कचहरी जो है वो कोर्ट कचहरी को संदेह को तत्सम है कृतगृह कहते हैं, मुझे भी नहीं पता था, आपको पढ़ाते पढ़ाते मिल गया। अब जैसे आज को आपको पढ़ा रही हूँ, कोई एग्जाम मुझे देना हो वहाँ पे कृतगृह है, मैं आराम से बता लूँगी, इतना वो कैपेसिटी हो जाती है जो आ जाती है पढ़ाते पढ़ाते। कपूर जो है तत्सम है और कपूर जो है तद्भव है। ऊपर अंकु का रा लगा हुआ है, इतना थोड़ा सा ध्यान रखना, पढ़ते समय एक जैसा ही लगता है। आगे बढ़ो, गा घा से शुरू होने वाले क्या है, ग्रीष्म अगर है तो तत्सम है, गर्मी है तो तद्भव है, ग्राहक तत्सम है, ग्राहक और गाहक जो है वो तद्भव है, ठीक है। गौ जो है तत्सम है, गाय जो है तद्भव है। आगे बढ़िए इसी के साथ, गाजर गजर जो है तो तत्सम है, गाजर जो है अभी ठंडी में आएगी, मस्त हलवा खाना। ग्रंथि जो है तत्सम है, गांठ जो है तद्भव है, गोधूम तत्सम है, गेहूं तद्भव है, गोरा जो है तत्सम है, गौरा तत्सम है, गोरा तद्भव है, गिर्ध जो है तत्सम है, गीध जो है वो तद्भव है। आगे बढ़िए, चाचा शुरू होने वाले देख लीजिए, चंद्र है तो तत्सम है, चांद है तो तद्भव है, चक है तो तत्सम है, चाक है तो तद्भव है, चर्म है तो तत्सम है, चमड़ा है तो तद्भव है, चूर्ण है तो तत्सम है, चूरन है तो तद्भव है, छत्र तत्सम है, छाता तद्भव है, चतुर्विंश तत्सम है, चौबीस तद्भव है, चतुष्कोण तत्सम है, चौकोर तद्भव है, चतुष्पद तत्सम है, चौपाया तद्भव है। आगे बढ़िए, चक्रवाक जो है तत्सम है तो चकवा जो है वो तद्भव है, चवर्ण जो है तत्सम है, चबाना जो है तद्भव है, चर्मकार तत्सम है, चमार तद्भव है, चंच जो है तत्सम है, चोंच जो है तद्भव है, चतुर्थ जो है तत्सम है, चौथा जो है तद्भव है, चैत्र जो है तत्सम मार्च वाला महीना तत्सम है तो चैत मतलब तद्भव है, चंद्र का मतलब तत्सम है तो चांदनी मतलब तद्भव है, चित्रकार तत्सम है, चितेरा जो है वो तद्भव है। तो एक जैसे पर्यायवाची होती है, दो दो नाम होते जैसे एक बंदे के, वैसे इनके भी दो दो नाम है। छाह जो है वो तत्सम है, छाया जो है तद्भव है, छिद्र जो है तत्सम है, छेद जो है तद्भव है, छत्र जो है तत्सम है, छतरी जो है ये आपका तद्भव है, चिकन जो है तत्सम है, चिकना जो है वो आपका तद्भव है। तो इस तरीके से आपको तद्भव तत्सम हमेशा मिलेंगे बहुत सारे। जा झा से शुरू होने की बात है तो जीवा जो है तत्सम है, जीव जो है तद्भव है, ज्येष्ठ जो है तत्सम है, जेठ जो है तद्भव है। जमाता जो है तत्सम है, जमाई जो है तद्भव है। ज्योति जो है तत्सम है, जोत जो है तद्भव है। जन्म तत्सम, जन्म जो है तद्भव। जंधा तत्सम, जांध तद्भव तद्भव, जीर्ण तत्सम और झीना तद्भव हो गया। आगे बढ़ो, तथा शुरू होता है तो क्या क्या है? तैल है तो तत्सम है, तेल है तो तद्भव है। तर्ण जो है तत्सम है, तिनका जो है तद्भव है। ताम्र तत्सम है, तांबा तद्भव है। तिथिवार तत्सम है, त्योहार तद्भव है। तंबुलिका तत्सम है, तमोली तद्भव है। तगार तत्सम है, तालाब तद्भव है। त्वरित तत्सम है, तुन तुंत तुरंत जो है तद्भव है। तपस्वी तत्सम है, तपसी जो है तद्भव है। तुंत जो है तत्सम है, तोन जो है तद्भव है। तीर्थ जो है तत्सम है और तीर्थ तीर्थ जो है वो तद्भव है। तीक्षण जो है तीक्षण तद्भव है, तीखा तद्भव है। आगे बढ़ो, दूर्वा है तो तत्सम है, दूब है तो दो तद्भव है। दीपावली तत्सम है, दिवाली तद्भव है। दुग्ध तत्सम है, दूध तद्भव है। दांत तत्सम है, दंत तत्सम है, दांत तद्भव है। दीप तत्सम है, दिया तद्भव है। दधि तत्सम है, दही तद्भव है। देव तत्सम है, दही तद्भव है। दिशांतर तत्सम है, दिशावार जो है तद्भव है। दहत्री तत्सम है, दोहिता जो है तद्भव है। दंत धावन तत्सम है, दातून जो है वो तद्भव है। दंड जो है तत्सम है, डंडा जो है आप भी बोलो मेरे साथ, बार बार दिख रहा है सब बोलो। डंडा जो है तद्भव है। दशा द्वादश द्वादश जो है तत्सम है, बारह जो है तद्भव है। द्वा द्विगुणा जो है वो आपका क्या है तत्सम है, दुगना जो है आपका तद्भव है। ना और पास शुरू होने वाले देख लो, नारिकेल लिखा है तो तत्सम है, नारियल है तो तद्भव है। नयन तत्सम है तो नयन तद्भव है। नव तत्सम है नया तद्भव है। नित्य तत्सम है तो नाच तद्भव है। निद्रा तत्सम है तो नींद तद्भव है। नासिका तत्सम है नाक तद्भव है। नवीन तत्सम है नया तद्भव है। नग्न तत्सम है नंगा तद्भव है। ठीक है, आगे बढ़ो। निष्ठुर तत्सम है निठुर तद्भव है। निर्वाह तत्सम है निवाह तत्सम तद्भव है। तो इस तरीके से निम्ब जो है तत्सम है, नीम तद्भव है। नकुल तत्सम है नेवला तद्भव है। नव तत्सम है नौ नव नव तत्सम नौ तद्भव। पुत्र तत्सम पूत तद्भव। प्रहर तत्सम प्रहर पहर तद्भव है। तो मेरे दोस्तों इस तरीके से तो पूरी किताब मैं पढ़ाना चाहूँगी तो पढ़ा सकती हूँ, बहुत कुछ है, जो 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 पब्लिकेशन के लोग हैं उसमें बहुत कुछ दिया है। तो अब ये क्लास मैं करूँगी ओवर। आज मुझे जो भी चीज़ें बतानी थी वो मैंने बता दी आपको। ठीक है, बात समझ में आई यहाँ तक। देखिए भ्रमर तत्सम है तो भौरा तद्भव है, भ्रू तत्सम है तो भौं तद्भव है, भिक्षुक तत्सम है भिखारी तद्भव है, मृग तत्सम है हिरण तद्भव है, मनुष्य तत्सम है तो मानुष तद्भव है। यारा की बात कर लो तो यमुना तत्समो जमुना तद्भवम, युवा तद्भव जावा जवान तद्भव, यश तत्सम है तो जस तद्भव है, यज्ञोपवीत तत्सम है तो जनेऊ तद्भव है, यव तत्सम है जौ तद्भव है, योगी तत्सम जोगी तद्भव, यति तत्सम जयति जति जो है वो तद्भव है, यूथ तत्सम तो जथ्या तद्भव है, युक्त तत्सम जुगत तद्भव है, यशोदा तत्सम जशोदा तद्भव है। जैसे बहुत सारे मैंने कई सारे लिए हैं, देख लीजिए मैंने लास्ट तक भी आप लोगों के लिए कई सारा लिया है। लास्ट में देखो त्रिणी तत्सम है तो तीन तद्भव है, त्रयोदशा तत्सम है तो तेरह तद्भव है, और क्षीर तत्सम है तो खीर तद्भव है, हंडी तत्सम है तो हांडी तद्भव है, हृदय तत्सम है तो ही तद्भव है, होलिका तत्सम तो होली तद्भव, हट तत्सम तो हाट तद्भव, हद्रका तत्सम तो हल्दी तद्भव, हस्त तत्सम तो हाथी तद्भव, हिरण तत्सम तो हिरण तद्भव, हस्त तत्सम तो हाथ तद्भव, हस्त तत्सम तो हसी तद्भव। ऐसे याद हो जाता है बोलते बोलते, ठीक है। स्थिर स्थिर जो है तत्सम है तो अटल तद्भव है। तो फ्रेंड्स ये मैं पीडीएफ टेलीग्राम पर दे दूंगी, ऐसे ढेर सारा है, आप लोग लिख लीजिएगा, लिखना चाहिएगा तो पढ़, जैसे भी आपके पास अगर बुक है तो मत लिखिएगा, अगर आपको लगता है तो आप लिख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए, यह लगभग बाईस मिनट की क्लास हुई, काफ़ी अच्छी हमने बातें भी आज की, अच्छा हमने टॉपिक भी पढ़ा। मुझे उम्मीद है कि आपको क्लियर, जूही आपको लास्ट में बोल रही हूँ, मे बी आपका ये टॉपिक क्लियर होगा कि आपने कहा था तो मैंने ये करवाया, और ऐसे जो भी चीज़ें आएंगी वो मैं आपको ऐसे पहचानना बता दूंगी। अगर आज की क्लास अच्छी लगी, कुछ मज़ेदार लगा है तो जितना हो सके उतना शेयर करिए, मल्टीपल टाइम देख लेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा। और ऐसे ही मुस्कुराते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए। टेलीग्राम पर जाइए, शिव सर से कांटेक्ट करिए, नोट्स को लीजिए अगर नहीं लिया है तो, बुक्स है तो चाहे राधा की हो, साहित्य की हो, ठाकुर की हो, कोई भी पब्लिकेशन की हो, अगर है तो उनसे पढ़िए। क्लास को आके थोड़े मिनट को अटेंड करिए, लास्ट में राजन की सीरीज़ या पवन की ले लीजिएगा, लेटेस्ट लीजिएगा। टेलीग्राम पर मैंने वो भी आपको दिया हुआ है, अमेजोन पर अवेलेबल है, ले सकते हैं। और एक सोर्स ज़रूर रखिए, क्योंकि वो सोर्स आपको वो टेट, आपके टेट के एग्ज़ाम के एक महीने पहले चारों सेमेस्टर की नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत हेल्प करेगा, क्योंकि जो बच्चा डीएलएड अच्छे से करेगा वो टेट निकाल लेगा, और जो ऐसे ही कैसे भी करके इधर उधर करके कुछ जुगाड़ करके कुछ लास्ट दिन पढ़ के या क्षमता है तो ठीक है, नहीं तो ऐसे करके पास हो जाते हो, गॉड गिफ्टेड पास हो जाते हो, तो फिर टेट नहीं निकलेगा, इतना ध्यान रखना। मैं सीधी बात बोल रही हूँ, नहीं निकलता है, बहुत पढ़ते हैं लेकिन नहीं निकलता, क्योंकि DElEd में मेहनत नहीं करते, तो DElEd में मेहनत करेंगे टेट निकल जाएगा बहुत अच्छे से। तो ये रही एक इन्फॉर्मेशन जो मैंने आपको बताई। अब आपको प्रॉपर तरीके से क्लास लेनी, पढ़ना है, एंजॉय करना है। फिर राम की जो क्लास है रात में नौ बजे अपने टाइम पर होगी, पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए, मुस्कुराते भी रहिए। Bye bye, take care.